नमस्कार किसान भाइयों, आपके अपने YouTube channel Rochak agriculture पर एक बार फिर से स्वागत है। तो आज के इस वीडियो में हम आपको दिखाएंगे अपने खेत की Multicropping यानी बहुफसली खेती जो हमने यहाँ पे की है इस खेत में, वो आप लोगों को दिखाएंगे और इसके बारे में कुछ जानकारी भी देंगे। तो इससे पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो को लाइक करिए और अधिक से अधिक किसान भाइयों को शेयर करिए। चलिए चलते हैं खेत की तरफ। किसान भाइयों, तो हम अब खेत के अंदर आ चुके हैं। तो अब आप लोगों को दिखाएंगे कि इस Multicropping में हमने कौन-कौन सी फसलें उगाई हैं। तो यहाँ पर आप लोगों को दिखाते हैं हमने गन्ना। तो गन्ने के साथ हमने धनिया उगाई है और चना भी उगाया है। जैसा आप लोग देख पा रहे हैं, धनिया और चना यहाँ पे हमने उगाया है। तो धनिया और चना उगाने का हमारा उद्देश्य क्या रहता है, यानी पर्पज़ क्या रहता है बहुफसली खेती में? गन्ने के साथ अगर आप चना उगाते हैं तो उसका पर्पज़ क्या रहता है? तो धनिया, इसके गन्ने के साथ चना उगाने का हमारा उद्देश्य यह है, जो चना होता है उसमें राइजोबियम बैक्टीरिया पाया जाता है, जो वायुमंडल से जो नाइट्रोजन होती है उसको एकत्र करता है। वो उस नाइट्रोजन को एकत्र अपनी जड़ों में गांठों के रूप में करता है। वह फिर हमारी जो मिट्टी होती है और चने की जड़ें जो होती हैं काफ़ी गहराई तक जाती हैं, जिससे हमारी मिट्टी का जो भौतिक गुण होता है उसमें सुधार होता है और जो हमारी साथ में साफ फसल होती है उसको नाइट्रोजन की आवश्यकता नहीं पड़ती है, यानी कि आपको नाइट्रोजन का प्रयोग नहीं करना पड़ता है। जो वायुमंडल से चने ने चने की जड़ों में नाइट्रोजन एकत्र है वही गन्ने को पूर्ति होती है। इससे हमें नाइट्रोजन का प्रयोग नहीं करना पड़ता है और हमारी जो नाइट्रोजन होती है वो गन्ने को मिलती रहती है। ये कुछ उद्देश्य था हमारा चने के और गन्ने को साथ में उगाने का। तो हमने आप लोगों को अपना खेत दिखाया, उसमें आप लोगों को हमने बहुफसली खेती की उसके बारे में बताया और हमने क्यों चना उगाया, क्यों धनिया उगाया गन्ने के साथ, वो भी आप लोगों को बता दिया है। तो आप लोगों को अब हम बताते हैं बहुफसली के खेती क्या होता है। बहुफसली खेती में आप लोग गहरी व उथली जड़ों वाली फसलों का प्रयोग करते हैं, जिससे मृदा के भौतिक गुणों में सुधार होता है। एक पॉइंट तो ये हो गया। और दूसरा, इसकी परिभाषा की बात करें तो यह रहती रहता है कि एक ही समय में, एक ही खेत में, एक ही मौसम में और एक साथ दो या दो से अधिक फसलों को उगाने की क्रिया को Multicropping या बहुफसली खेती कहते हैं। इस प्रकार से बहुफसली की परिभाषा भी हो गई।
बहुफसली खेती करने का उद्देश्य यह रहता है कि इसमें अगर हम साथ में फ़सलें उगाते हैं तो हमारे जो इंसेक्ट वगैरह रहते हैं, फ़सल में लगते हैं, उसका भी प्रकोप कम होता है और हम किसान भाइयों की आय में भी वृद्धि होती है। आय में वृद्धि इस प्रकार से होती है कि हम लोग जब साफ फसली खेती करते हैं तो उसमें हमने जैसे गन्ने के साथ चना और धनिया उगाया है। अगर धनिया नहीं हुई तो चना तो होगा, चना नहीं हुई तो धनिया होगा, अगर सब हो गया तो अच्छी इनकम भी होती है। इसलिए हम लोगों को एक साथ में बहुफसली कर खेती करने का हम सुझाव देते हैं। इसलिए आप भी बहुफसली खेती करिए और अपनी आय को बढ़ाइए। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। इससे पहले आप लोग हमारे वीडियो को लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।